हेलो एवरीवन, मैं pravesh mann आपके अपने यूट्यूब चैनल OU class पर आप सबका स्वागत करता हूं। डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इग्नू ने एग्जामिनेशन फॉर्म की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है। कब तक किया और कितनी फ़ीस है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आ रही है एग्जामिनेशन फ़ीस के रिगार्डिंग कि बच्चों ने फ़ीस जो पहले पे की थी ऑलरेडी पे कर चुके, मेरी adjust होगी या नहीं होगी, adjust हो रही है तो कैसे हो रही है, और मेरी हो रही है लेकिन मेरे फ्रेंड की नहीं हो रही, मेरी हो रही है मेरे फ्रेंड की नहीं हो रही, मेरे फ्रेंड की हो रही है मेरी नहीं हो रही है, ठीक है। तो कोई बात नहीं बेटा, जिसकी हो रही है जिसकी नहीं हो रही है मैं आपको सारा आज की वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आप सबके लिए खुशखबरी है कि इग्नू ने एग्जामिनेशन डेट की जो अभी एग्जामिनेशन करंट एग्जामिनेशन चल रहा है उसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया है। पहले वो डेट 15 दिसंबर थी, अब वो डेट क्या हो गई है, 19 दिसंबर हो गई है बेटा। और 19 दिसंबर तक रात के 12 बजे तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हो, जिसकी फ़ीस आपको दो सौ रुपये पर पेपर देना पड़ेगा, ठीक है। टू हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट पर पेपर आपको पे करना पड़ेगा, यानी आपके फाइव सब्जेक्ट्स हैं तो फाइव इंटू टू हंड्रेड कर दोगे वन थाउजेंड आपकी फ़ीस हो गई, ठीक है। जितने भी आपके सब्जेक्ट है उससे मल्टीप्लाई कर दोगे आपकी फ़ीस उतनी हो जाएगी। एक देना है, दो देना है, कितने भी आप पेपर मर्जी, आपकी मर्जी है, आप कितने पेपर फिल कर सकते हो, ठीक है। दूसरी बात, जो बच्चे 19 तक भी फिल नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो उनको भी मौका मिलेगा, लेकिन लेट फ़ी के साथ। किसके साथ? लेट फ़ी के साथ। और लेट फ़ी कितनी है? 1100, ठीक है बेटा। यानी कि अगर आप 19 दिसंबर 12 बजे तक अपना फॉर्म फिल नहीं कर पाते हो तो आपको 20 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक आपको मौका मिलेगा, जिसमें आपकी दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट फीस तो होगी, उसके साथ प्लस इलेवन हंड्रेड रुपीज़ भी होंगे। यानी कि फाइव सब्जेक्ट की फ़ीस भरी तो आपने वन थाउजेंड आपके फ़ीस के हो गए और इलेवन हंड्रेड आपके लेट फ़ी के हो गए, तो ट्वेंटी वन हंड्रेड आपको फ़ीस सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है। अब देख लो भैया, आपके पास अगर ज़्यादा पैसे हैं तो लेट फ़ी के साथ भर देना, नहीं तो अपने जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो फिल कर लो, ठीक है। अभी साइट में थोड़ी प्रॉब्लम है तो कोई बात नहीं, ये अपडेट हो जाएगी और इसका नोटिफिकेशन Official वेबसाइट पर आ चुका है, मैं लिंक आपको दे दूंगा, ठीक है। इग्नू ने ट्वीट करके भी बोला है और Official वेबसाइट पर भी लिंक आया हुआ है, डाउनलोड कर लेना, मैं लिंक आपको नोटिफिकेशन का दे दूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, कोई फेक डेट नहीं है, ध्यान रखना। मैं आपको बताता हूँ जो असाइनमेंट और री रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, ठीक है। असाइनमेंट जिन बच्चों ने अभी तक जमा नहीं कराए, जिनका सेशन जनवरी 2021 है और उससे पहले वाले सेशन के बच्चे, ठीक है, जनवरी 2021 और उससे पहले वाले सेशन के बच्चे जिनके असाइनमेंट अभी तक सबमिट नहीं हुए, सबमिट कर दो, थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट डेट है, ठीक है। और जो सेमेस्टर वाले बच्चे हैं जिनका सेमेस्टर वाइज कोर्स होता है, तो उनका जो अभी फ्रेश एडमिशन हुआ है उनके भी असाइनमेंट अभी सबमिट हो रहे हैं जुलाई 2021 और उससे पहले के जितने भी सेमेस्टर के बच्चे हैं उनको अपना असाइनमेंट सबमिट कराना है कब तक, 31 दिसंबर 2021 तक, ठीक है। और जिन बच्चों ने अपना री रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं कराया है तो उनको भी अभी करा सकते हैं, last date 31 दिसंबर 2021 है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना बेटा, जिसने री रजिस्ट्रेशन नहीं कराया वो करा लो, और जिसने असाइनमेंट जमा नहीं कराए वो करा लो, ठीक है। तो ये तो थी आपकी डेट के बारे में इंफॉर्मेशन। अभी जो इंफॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। क्या इन्फॉर्मेशन है कि बेटा जो आपकी एग्ज़ाम फ़ीस है, जो आपकी एग्ज़ाम फ़ीस है, जो आपने जून 2021 में एग्ज़ाम हुआ था उसमें फ़ीस सबमिट की थी, आपका एग्ज़ाम नहीं हुआ, आप फ़ीस जमा कर चुके हो, ठीक है। बच्चों के डाउट है कि सर मैंने फ़ीस जमा कर दी है तो अब मेरा क्या होगा, मेरी उस फ़ीस का क्या होगा, ठीक है। हालांकि 15 दिसंबर लास्ट डेट थी, मैंने बहुत पहले भी आपको फ़ीस एडजस्टमेंट की बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी बच्चों की क्वेरी आ रही है इसलिए मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ। अभी लास्ट डेट एक्सटेंड हो चुकी है, ठीक है। फिर भी जिन बच्चों को फीस से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो मैं आपको बता देता हूँ, उनकी क्वेरी सॉल्व हो जाएगी, सब बच्चों का मैंने लिखा है, ठीक है। तो हम डिस्कस करते हैं नंबर वाइज नंबर। सबसे पहले हम बात करते हैं जो आपकी फ़ीस है ना, इग्नू जो आपकी फ़ीस ऑलरेडी आप इग्नू को दे चुके हो, वो इग्नू आपकी ऑलरेडी पेड फीस को एडजस्ट कर रहा है, ठीक है। कैसे कर रहा है? ऑटोमेटिकली आपकी एडजस्ट हो जाएगी। जब आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म फिल करोगे तो इग्नू सिस्टम उसको ऑटोमेटिकली दिखा देगा कि आपने लास्ट ईयर इतनी फ़ीस पे की थी और इस ईयर आपको इतनी पे करनी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। लास्ट ईयर मान लो आपने 5 सब्जेक्ट की 1000 फीस सबमिट कराई, ठीक है। अब आप फॉर एग्जांपल मानते हैं आपने लास्ट ईयर कितनी वन थाउजेंड रुपीज़ फीस सबमिट कराई 5 सब्जेक्ट की, अब आपने 8 सब्जेक्ट की फ़ीस जमा करा रहे हो, ठीक है। यानी कि 8 सब्जेक्ट की फ़ीस कराओगे तो कितनी होगी, 1600, ठीक है। तो अभी आपको फीस सबमिट कितनी करनी होगी, 1600 minus one thousand is equal to छः सौ, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपकी एग्जम्पशन हुई है ये वाली फ़ीस, ठीक है, इसके पेपर नहीं होंगे आपके, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है। बच्चों को बहुत डाउट हो रहा है कि हमारी फीस एग्जेम्प्ट होगी तो हमारे पेपर भी नहीं हो रहे। ये फीस इसलिए एग्जेम्प्ट हो रही है क्योंकि इनके आपके इग्नू ने पेपर नहीं लिए थे, और पेपर नहीं लिए तो आपकी फीस वो आपको वापस करेंगे, वापस करेंगे मतलब अब आप, आप जब अपने दोबारा ये पेपर फिल करोगे तो आप उन पेपर्स की फीस दोबारा पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसका मतलब ये है, समझ गए, ठीक है। तो क्लियर हो गया। अभी जो बच्चों को मैं बता देता हूँ, एक विंडो पे मैं आपको स्क्रीन भी दिखा देता हूँ। आप विंडो पे स्क्रीन देखिए कि बच्चे जब फॉर्म फिल करते हैं तो उनके सामने लास्ट में जब वो अपना सिलेक्शन वो पेपर सेलेक्ट कर लेते हैं, सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, तो उनके सामने स्क्रीन आ जाती है। <clears throat> इसमें लिखा होता है examination fees already paid in June 2020 and June 21 for the course exempted from appearing in TEN और for the course where hall ticket is not issued exemption fees to be paid. ठीक है, तो इसमें दो चीज दी हुई है बेटा, एक क्या दी है एग्जेम्पशन अपीयरिंग इन टी, ठीक है, तो ये उनके लिए है जो बच्चे प्रमोट हुए थे। ठीक है, समझो बात को, ये उनके लिए है जो बच्चे प्रमोट हुए थे। तो जिन बच्चों, जो बच्चे प्रमोट हो गए हैं, ठीक है, क्लियर समझ लो बात, जो बच्चे प्रमोट हो गए हैं उनकी फीस भी एडजस्टमेंट की जाएगी। ठीक है, उनकी फीस जब एडजस्टमेंट की जाएगी जब वे अपने नेक्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करेंगे तो उनकी फीस को एडजस्ट कर दिया गया, कर दिया जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद क्या है कि जो इसमें लिखा हुआ है कि जिन बच्चों को हॉल टिकट इशू नहीं हुए थे, ठीक है, हॉल टिकट इशू ना होने का मतलब है कि इग्नू ने उनके एग्जाम ही नहीं लिए। अब जिन बच्चों के हॉल टिकट इशू नहीं हुए उनके इग्नू ने एग्जाम नहीं लिए, तो अब उनको एग्जाम देने पड़ेंगे। ठीक है, समझ रहे हो बात कि उनको एग्जाम देने पड़ेंगे। अब एग्जाम देने पड़ेंगे तो एग्जाम जब उनको देने हैं तो लास्ट ईयर की जो उन्होंने फीस पे की थी वो उनको दोबारा से पे करने की ज़रूरत नहीं है। अब उनको अपने नेक्स्ट ईयर के या नेक्स्ट सेमेस्टर की जो फीस है वो तो पे करनी है, साथ में जो उन्होंने पहले अपना सेमेस्टर या ईयर था उसकी फीस पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। ठीक है, बस जो प्रमोटेड बच्चे हैं उनको अपने फर्स्ट ईयर का पे नहीं करना, उनको बेनिफिट मिल जाएगा कि उनको अपने फर्स्ट ईयर के पेपर नहीं देने पड़ेंगे, अब उनको अपने सिर्फ सेकंड ईयर के पेपर देने हैं। ठीक है, तो सिर्फ ये इसमें ये आपका जो लाइन है ये इसका मतलब है। काफ़ी बच्चे ये सोचते हैं कि हम एग्जाम्पशन हमें दिखा रहा है फीस में तो हमारा पेपर भी एग्जाम्प्ट हो गया। ठीक है, पेपर किनका एग्जाम्प्ट हुआ है? पेपर सिर्फ उनका एग्जाम्प्ट हुआ है जो बच्चे प्रमोट हुए हैं। ठीक है, Promotion के रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। जिन बच्चों को प्रमोटर, Promotion से दिक्कत है या Promotion में मुझे Promotion मिला है नहीं मिला है, वो उस वीडियो को देख सकते हैं। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, किसी को भी कोई दिक्कत होगी तो मैंने सारी वीडियो बनाई हुई है। ठीक है, और आप मुझसे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। ठीक है, यूट्यूब पे आपके जितने भी कमेंट आते हैं मैं उनका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट करता हूँ। ठीक है, यूट्यूब पे आपका कोई भी एक क्वेरी नहीं बचेगी जिसका आपने कमेंट किया और मैंने रिप्लाई ना किया हो। ठीक है, पर मेरी थोड़ा सा आप मदद करो कि जो मैं वीडियो बनाता हूँ एक एक चीज़ उसमें बताता हूँ, एक एक चीज़ समझाता हूँ अच्छे से। आप वीडियो को पूरा देखोगे ना तो आपको क्लियर हो जाएंगे डाउट। ठीक है, फिर भी वीडियो को देखने के बाद आपको डाउट हो रहे हैं, ठीक है, तो आप कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूं, ये तो मैंने आपको एडजस्टमेंट बता दिया कि भाई इग्नू ऑटोमेटिकली फीस को एडजस्ट कर रहा है और जिन बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है इस विंडो को मैंने दिखा दिया, उस विंडो में आपको जो प्रॉब्लम आ रही थी। ठीक है, अब बात करते हैं हम जो बच्चे फाइनल ईयर के थे। ठीक है, समझो बात को, ठीक है, थोड़ा सा जो बच्चे फाइनल ईयर के थे जिनके एग्जाम JUNE 2021 में हुए थे, तो उनके एग्जाम इग्नू ने कंडक्ट किए थे, उनको फीस एडजस्ट नहीं होगी। क्या नहीं होगी? उनकी फीस एडजस्ट नहीं होगी, क्योंकि उनके एग्जाम इग्नू ऑलरेडी ले चुका है, तो उनकी फीस क्यों एडजस्ट करेगा, सिंपल सी बात है।
जितने भी डिप्लोमा और सर्टिफिकेट प्रोग्राम थे उनके एग्जाम भी JUNE 2021 में कंडक्ट हुए थे, ठीक है, जो कि अगस्त में हुए थे एग्जाम, आप सबको पता है। तो उनकी फीस भी एडजस्ट नहीं की जाएगी क्योंकि उनके एग्जाम ले चुका है इग्नू, तो जिन बच्चों के एग्जाम ले चुका है उनकी फीस क्यों एडजस्ट करेंगे, ठीक है। आपने एग्जाम दिया नहीं दिया, फिर से सुन लो, आपने एग्जाम दिया नहीं दिया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फीस एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट का फर्क तब पड़ेगा अगर आपके IGNOU exam कंडक्ट नहीं कराता है, ठीक है। IGNOU exam कंडक्ट नहीं कराता यानी कि आपका हॉल टिकट इशू ही नहीं हुआ था तो आपकी फीस एडजस्ट होगी। अगर आपका हॉल टिकट इशू हो गया और आप एग्जाम देने नहीं गए तो आपकी फीस एडजस्ट नहीं होगी, क्लियर कट बात है, ठीक है। फिर भी मैं आपको ईयर वाइज ईयर समझा रहा हूँ, ठीक है। तो डिप्लोमा के मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं फाइनल सेमेस्टर जो स्टूडेंट्स थे जिनका सेमेस्टर वाइज होता है उनके एग्जाम भी इग्नू ने कंडक्ट कराए थे, तो उनकी फ़ीस को भी एग्जेम्प्ट नहीं किया जाएगा। उनको अगर अपना पेपर कोई देना है तो अपना फीस भरो और पेपर दो, ठीक है। बैकलॉग्स की बात करते हैं, जो भी जितने भी बैकलॉग्स थे फाइनल ईयर के, ठीक है, जो अगस्त में पेपर हुए थे यानी कि JUNE 2021 वाले, उन सबको मौका दिया गया था कि वो अपने बैकलॉग के फॉर्म भी फिल कर लो और उसके एग्जाम दे लो, हम IGNOU exam कंडक्ट कर रहा है, ठीक है। तो इनको भी अब फीस एडजस्टमेंट नहीं मिलेगी। अगर इनका कोई पेपर रहता है अभी भी बैकलॉग का तो फीस पे करो और एग्जाम दो, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट ईयर की हम बात करते हैं, जो बच्चे प्रमोट हो गए हैं, ठीक है। अब जो बच्चे प्रमोट हो गए हैं, Promotion रिगार्डिंग वीडियो बना चुका हूं, लिंक दे दूंगा, देख लेना, कोई कंफ्यूजन हो तो, ठीक है। जो बच्चे प्रमोट हो गए हैं उनकी फीस एडजस्ट होगी, बिल्कुल होगी, ठीक है। अब भैया यहाँ पर आप छोटा सा मैं आपका डाउट, एक और डाउट क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। बच्चों को क्या डाउट हो रहा है कि सर मैंने एग्जाम फॉर्म फिल नहीं किया था, कब, JUNE 2021 में, तो क्या मुझे Promotion मिलेगा, ठीक है। एक बात ये। दूसरी बात, सर मैंने एग्जाम फॉर्म फिल नहीं किया था, अब मैंने दिसंबर में एग्जाम फॉर्म फिल कर दिया तो अब मुझे Promotion मिल जाएगा, ठीक है। दोनों बात समझे, मैं दोनों का आंसर देता हूं। पहले जो केस है कि जो बच्चे एग्जाम फॉर्म फिल किया था नहीं किया था, सबको Promotion दिया जा रहा है। Promotion में कोई भेदभाव नहीं किया जा रहा कि आपने फॉर्म फिल किया नहीं किया। मैं बार-बार आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। फिर से बता देता हूँ थोड़ा सा, कोई बात नहीं, वीडियो थोड़ी लंबी बन जाएगी, लेकिन वीडियो को अगर आप देखोगे तो आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स थे जिनके एग्जाम JUNE 2021 में होते हैं, ठीक है, उसमें मान लो किसी बच्चे ने फीस पे नहीं की, क्या नहीं की, फीस पे नहीं की, नहीं की फीस पे, ठीक है। अब वो फीस पे नहीं की तो अब उनकी क्वेरी आ रही है सर मैंने तो फीस पे ही नहीं की थी तो मुझे Promotion क्यों मिलेगा, इग्नू को फीस देंगे तभी Promotion दिया जाएगा। अरे भाई किसने बोला ऐसा कि इग्नू को आप फीस पे करोगे तभी आपको Promotion दिया जाएगा? अगर ऐसी बात होती तो जो बच्चे ये फर्स्ट ईयर वाले हैं इन्होंने फीस पे की थी, पे की थी तो इनको सेकेंड ईयर में इग्नू फीस वापस क्यों कर रहा है?
बताओ मुझे, कोई कोई मुझे इसका आंसर दे देना कि इग्नू उनको फीस वापस क्यों कर रहा है, तो मैं उनके आंसर दूंगा, ठीक है। पहले मेरे क्वेश्चन का आंसर दे देना कि उनको इग्नू फीस वापस क्यों कर रहा है, ठीक है। तो समझो बात को, फीस पे की आपने नहीं की, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता Promotion रिगार्डिंग। ये Promotion रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो हम ज़्यादा बहस नहीं करेंगे इस वीडियो में, ज़्यादा आपको नहीं बताऊंगा। अभी ये समझ लो बस कि जो बच्चे फर्स्ट ईयर के थे उन्होंने अपनी एग्जाम फीस पे की थी, तो जब उनके JUNE 2022 में एग्जाम होंगे, जिन्होंने री रजिस्ट्रेशन कराया था, अगर री रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो अब करा लो, इकतीस दिसंबर 2021 last date है। तो इनके एग्जाम कब होंगे? दिसंबर 2022 में होंगे, तब वो अपना फिल करेंगे, तब उनको एग्जाम्पशन मिल जाएगी एग्जाम फीस में, तो उनको दोबारा फीस पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर बात है? तो समझो, समझ लो, फिर भी ना समझ में आए तो कमेंट कर देना, बता दूंगा, ठीक है। तो Promotion रिगार्डिंग अब और कोई डिस्कशन नहीं करेंगे इस वीडियो में। नेक्स्ट मैं आपको बता देता हूं क्या, सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स, जितने भी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं बेटा, जिनके एग्जाम JUNE 2021 में थे लेकिन एग्जाम कंडक्ट नहीं किए इग्नू ने, ठीक है, आपके पास हॉल टिकट नहीं आया था, तो आपकी जो फीस अब आपको पे करनी है दिसंबर में, ठीक है। आपके एग्जाम हो रहे हैं तो दिसंबर में आप अपनी फीस पे करोगे। जो अगर जिन बच्चों ने फीस ऑलरेडी पे करी थी उनको एग्जाम्पशन मिल जाएगी फीस में, पेपर में नहीं, फीस में। फीस उनको दोबारा पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जिन्होंने पहले भी पे नहीं किया था तो अब फ्रेश वो अपना एग्जाम फॉर्म फी पे करेंगे, फिल करेंगे, तो फीस भी पे करनी पड़ेगी, ठीक है। तो exam form आपको भरना पड़ेगा, तभी आप पेपर दे सकते हो। और बैकलॉग्स की अगर बात कर लेते हैं, जितने भी बच्चे बैकलॉग्स के हैं, मतलब कि जिनका फर्स्ट ईयर था और सेकंड ईयर था, कब, एक JUNE 2021 में, जो फाइनल ईयर के बच्चे नहीं थे, उनकी भी अगर कोई बैकलॉग आ गई, ठीक है। अब मान लो जो कोई बच्चा सेकंड ईयर का, जिन्होंने जो जनवरी सेशन का था या जुलाई सेशन का था, कोई भी उनका कॉम्बिनेशन बन रहा, उनकी बैकलॉग्स थी, ठीक है, बैकलॉग्स उनको JUNE 2021 में फिल करना था और वो फाइनल ईयर का बच्चा नहीं था, तो वो एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं था, ठीक है। तो उन्होंने अपना एग्जाम फॉर्म भर दिया होगा पहले, क्योंकि नोटिफिकेशन तो बाद में आया था, ठीक है। तो एग्जाम फॉर्म अगर उन्होंने भर दिया था और उनकी कोई फीस है, फीस उन्होंने सबमिट की थी, तो इग्नू अब उनका एग्जाम फॉर्म ले रहा है, आप अपना फॉर्म फिल करो और जो आपने पहले फीस पे की थी वो आपकी एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। एडजस्टमेंट कैसे होएगी वो मैंने आपको समझा दिया है, सारी चीज़ मैंने आपको समझा दी है अच्छे से, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो सारी बातों को मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। I hope आपको ये सारा समझ में आ गया होगा कि किसकी फ़ीस एडजस्ट होगी, किसकी एडजस्ट नहीं होगी, ठीक है। फिर भी किसी को कोई डाउट है तो वो कमेंट कर सकता है, ठीक है। पहली बात तो अगर वो वीडियो को पूरी देख लेगा तो मेरे ख्याल से तो उसकी कोई डाउट रहेगी नहीं, ठीक है। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, उनके रिप्लाई आपको मिल जाएंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। रिप्लाई थोड़ा सा लेट हो सकता है तो उसके लिए सॉरी, ठीक है, क्योंकि बेटा बहुत बच्चों के क्वेश्चन आते हैं, बहुत बच्चों की कमेंट आती है, तो रिप्लाई करने में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो उतना टाइम तो मुझे दो, ठीक है। वैसे अगर आप वीडियो को अच्छे से देखोगे तो आपको कोई डाउट रहेगा नहीं, ठीक है। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो बेटा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि सब लोग इस इन्फॉर्मेशन को समझ सके और कन्फ्यूजन को अपनी दूर कर सकें। और मेरे चैनल OU CLASS को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और टाइम टू टाइम आपको सारी अपडेट मिलती रहे। Take care, bye bye.